नमस्कार दोस्तों, अगर आप टेंथ क्लास फाइनल कर चुके हैं, टेंथ क्लास पास कर चुके हैं और अब आप इलेवेंथ में एंट्री लेने वाले हैं और आप सोच रहे हैं कि हम कौन से सब्जेक्ट से, कौन से स्ट्रीम से पढ़ें, और अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से पढ़ने वाले हैं और आप ये सोच रहे हैं कि हमें कॉमर्स स्ट्रीम में कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी होगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट हमको पढ़ने होंगे, तो हम आज आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। आप क्लास इलेवेंथ में कॉमर्स सब्जेक्ट लिए हुए हैं, कॉमर्स स्ट्रीम से हैं, तो आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट इसमें पढ़ने होंगे, कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी होंगी, मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं इस वीडियो में। तो आप लोगों को वीडियो एंड तक देखना है, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और आपको बता दें कि क्लास इलेवेंथ में आप कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ेंगे कॉमर्स स्ट्रीम से। सबसे पहले देखिए, आपको यहाँ पे दो टाइप से जो है सब्जेक्ट चूज करने को मिलेगा। अब सबसे पहला आपका जो सब्जेक्ट आएगा वो आ जाएगा कंपलसरी सब्जेक्ट, जो कि आपको लेना ही पड़ेगा कॉमर्स स्ट्रीम से अगर आप कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ। तो देखिए, आप अगर क्लास इलेवेंथ कॉमर्स स्ट्रीम से हैं तो आपको ट्वेल्थ भी कॉमर्स स्ट्रीम से ही करना होगा। तो इसलिए देखिए, अगर आप क्लास इलेवेंथ कॉमर्स स्ट्रीम से लिए हैं तो आपको सबसे पहले कंपलसरी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। अब कंपलसरी सब्जेक्ट मतलब ये हुआ कि आपको इन सब्जेक्ट को चुनना ही पड़ेगा, आप चाहें या ना चाहें, लेकिन आपको इन सब्जेक्ट्स को पढ़ना ही पड़ेगा। देखिए, कंपलसरी में आपके चार सब्जेक्ट आ जाते हैं। नंबर एक पे आपका हो जाता है अकाउंटेंसी, फिर आपका हो जाता है बिजनेस स्टडीज़, एंड फिर आपका आ जाता है तीसरे नंबर पे इकोनॉमिक्स, और फिर आपका चौथे नंबर पे तो आता है इंग्लिश। अब देखिए, अगर आप कॉमर्स से पढ़ने वाले हैं तो आपको ये चार सब्जेक्ट तो पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि ये आपके लिए कंपलसरी हैं, आप इनको बदल नहीं सकते। आपको ये चार सब्जेक्ट पढ़ने होंगे। इन चारों सब्जेक्ट का नाम एक बार फिर से आप देख लीजिए, accountancy, business studies, economics and English. ये चार सब्जेक्ट्स आपको कंपलसरी होते हैं, ये लेने ही पड़ते हैं। फिर आ जाता है आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट। ये ऑप्शनल का जो मतलब होता है वो होता है कि आप अपनी इच्छा अनुसार इनमें से कोई एक सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। देखिए, आपको पांच सब्जेक्ट ही पढ़ने रहते हैं क्लास इलेवेंथ में, तो आपको ऑप्शनल में से कोई भी एक सा सब्जेक्ट आपको ले लेना है, आप कोई सा भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। देखिए, ऑप्शनल में सबसे पहले आपका क्या आता है, तो ऑप्शनल में आपका आ जाता है computer science, mathematics, physical education and psychology. ये आपके इधर चार सब्जेक्ट दिए हुए हैं। और जो आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं वो होते हैं उनमें से अदर जितने भी हैं, हिंदी, पेंटिंग, म्यूज़िक, ईटीसी। तो ये आपके हो गए ऑप्शनल सब्जेक्ट। इनमें से आप कोई एक भी सब्जेक्ट यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, कोई सा भी आप एक सब्जेक्ट यहाँ पे चूज़ करेंगे तो चार सब्जेक्ट आपका कंपलसरी हो जाएगा और एक जो है इधर से आपका हो जाएगा ऑप्शनल सब्जेक्ट में से, और टोटल जो आपके बनेंगे वो पांच सब्जेक्ट हो जाएंगे जो कि आपके क्लास इलेवेंथ में Commerce stream के सब्जेक्ट की लिस्ट पूरी हो जाएगी। तो देखिए, आपको मैंने बताया कि आपको कौन-कौन सी किताबें पढ़नी होंगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे क्लास इलेवेंथ में कॉमर्स स्ट्रीम में। इनमें से आपको दो टाइप से पढ़ने होते हैं, पहला तो कंपलसरी होता है एंड दूसरा आपका जो हो जाता है वो ऑप्शनल हो जाता है। तो इनमें से आपको पाँच सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, आप ऑप्शनल में से चाहे जो चूज कर सकते हैं, लेकिन जो कंपलसरी है उसको तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो देखिए, ये सारी चीज़ें आपकी क्लास इलेवेंथ में कॉमर्स स्ट्रीम से हो गई, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी वीडियो थी आप लोगों के लिए, इसलिए वीडियो को अगर आपने पूरा एंड तक देखा है, अच्छे से समझा है, तो आप लोगों को अब सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको सच्चाई सच्ची में पसंद आई हुई हो तो आपको वीडियो को लाइक करना है, अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर कर देना है, और आपके अगर कोई भी डाउट्स हैं, कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। देखिए, ऐसी तमाम सारी वीडियोस आपके लिए यहाँ पे आती रहती हैं आपके डाउट्स को लेकर के, तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपके कोई भी डाउट हो तो आपके डाउट्स को क्लियर करा जा सके। तो अब आपको यहाँ पे क्लास इलेवेंथ के कॉमर्स स्ट्रीम में कितने सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, कैसे कैसे हमें सब्जेक्ट यहाँ से चूज़ करना होता है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको वीडियो फिर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।